हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? और आज मैं बनाने जा रही हूँ चना कबाब। ये मैंने लिया है लहसुन, हरी मिर्च और अदरक। मैंने चने चार पाँच घंटे के लिए गुनगुने पानी में भिगो दिए थे। उनको अच्छे से वॉश करके मैंने उबाल लिया है और अब इनको ग्राइंडर में लेके हम पीस लेंगे। इसमें मैं हरा धनिया डाल दूँगी साथ में और इसको हम थोड़ा दरदरा ही रखेंगे और ये बहुत ही अच्छे लगते हैं खाने में, आप भी बनाइएगा। और इसमें बहुत प्रोटीन होता है, बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, सबके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। जो लोग शाकाहारी हैं उनके लिए तो बहुत ही अच्छे हैं। और ये मैंने मसाले लिए हैं, अजवाइन है, जीरा है, नमक, मिर्च है, थोड़ा हींग है, धनिया है और थोड़ा सा जीरा पाउडर है। ये देखिए इनको पीस के मैंने ऐसे मिला लिया है और इसका अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें थोड़ा सा पनीर भी लिया है मैंने और यह डाल देंगे थोड़ी सी प्याज काट के, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, उसके बाइंडिंग भी अच्छे से हो जाती है। ये हम इन सबको मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, बच्चों के लिए ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। जो बच्चे खाते नहीं हैं खाना, उनके लिए बहुत अच्छा ब्रेकफास्ट है और इसे आप लंच में भी दे सकते हैं। ये मैंने ऐसे इनको स्टिक पे लगा दिया है। बच्चे इनको बोल रहे हैं चॉकलेट आइसक्रीम और खुश होकर खा रहे हैं, अपने लंच में भी लेकर गए हैं। और आप लोग भी इनको खाइएगा, एंजॉय करिएगा। कहते हैं ना, जो खाए चना वो रहे बना, इसलिए चने की रेसिपी बहुत ही अच्छी और हेल्दी है, बड़ों के लिए भी और बच्चों के लिए भी। आप लोग भी ट्राई करें इसको, ब्रेकफास्ट लंच किसी भी टाइम खा सकते हैं, बच्चे तो खासकर, और इवनिंग स्नैक्स में भी ले सकते हैं। ये देखिए इनको मैं हल्का सा, आप चाहें बटर लगा लें, घी लगा लें, हल्का से ऑयल में लगा के सेक लें इनको दोनों साइड से और अपनी मनपसंद चटनी के साथ सर्व करें। फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करना ना भूलें। जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करें। तो देखिए हमारे वेज कटलेट कहें या कबाब कहें, जो भी आप चाहें, ये देखिए तैयार है बनकर। खाइए, एंजॉय करिए अपनी मनपसंद चटनी के साथ। Thanks for watching.